देश की राजधानी दिल्ली से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें, दिल्ली में अपराधियों के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि ताज़ा मामला बुराड़ी इलाके का है, जहां स्पेशल सेल के हेड कांस्टेबल और उनकी पत्नी को दो लोगों ने गोली मार दी। बता दें, दोनों लोग रात का खाना खाने के बाद टहलने निकले थे। इसी दौरान इस वारदात को अंजाम दिया गया। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक इस मामले में लूट के दौरान वारदात की आशंका जताई जा रही है। हेड कांस्टेबल और उनकी पत्नी को आनन फानन में अस्पताल ले जाया गया, जहां उनका इलाज जारी है। और वहीं दिल्ली पुलिस के एक अधिकारी ने मीडिया से बातचीत कर बताया कि दोनों खतरे से बाहर हैं और दोनों का ही इलाज चल रहा है। पुलिस अपराधियों की तलाश में जुट गई है। पुलिस ने बताया कि स्पेशल सेल में शामिल एक पुलिसकर्मी और उनकी पत्नी को शुक्रवार देर रात दो लोगों ने गोली मार दी। दोनों बुराड़ी इलाके के पास सड़क पर टहल रहे थे। इसी दौरान बाइक सवार दो लोग वहां पहुंचे और उन पर फायरिंग शुरू कर दी। फिलहाल दोनों पीड़ित सुरक्षित है और पुलिस मामले की जांच कर रही है और दोषियों के लिए सख्त कार्रवाई की जाएगी। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए।